धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए, माली सीचे सौ घड़ा, रितु आए फल होए अपने इस दोहे में हिंदी भाषा के माहन कभी कभीर जी कहना चाहते हैं कि हमें हर काम एक निमित गती से ही करना चाहिए यह जरूरी नहीं कि जल्दवाजी करने से कोई काम जल्दी से हो जाए कभीदास जी उधारन देते हुए कहते हैं, जिस प्रिकार माली बले ही पेड में हर रात दिन सो घड़े पानी डाले लेकिन पेड पर फल तो फलों की सही रितु आने पर ही लगते हैं ठीक उसी प्रिकार हम चाहिए कितनी भी जल्दवाजी कर ले सही काम उचिस समय आने पर ही सफल या पूरे होते हैं अतहा हमें धैर पूर्वग अपने काम करते रहना चाहिए और फलों की चिंता नहीं करनी चाहिए जब सही समय आएगा तो आपको आपके अच्छे कामों का फल जरूर मिल जाएगा